नमस्कार, मैं doctor Urman Dhruv, lifestyle disease prevention YouTube channel की तरफ से एक बार फिर से आप सब लोगों का हार्दिक अभिवादन करते हुए आज हम ट्यूसडे है इसलिए बात करने वाले हैं कोविड के बारे में। एक ऐसा मुद्दा हम चर्चा करने वाले हैं जो शब्द हम बार बार इन दिनों में सुनते आ रहे हैं, sero surveillance and herd immunity. तो चलो देखते हैं ये Sero Surveillamce और herd immunity क्या चीज है। सबसे पहले समझते हैं ये Sero Surveillamce क्या है। Sero Surveillamce एक ऐसा हथियार है जिसके द्वारा किसी प्रांत के, किसी देश के, किसी मुल्क के या किसी छोटे से डिफाइंड किए गए एरिया के रैंडमली सिलेक्ट किए गए, चूज किए गए, पसंद किए गए लोगों के खून की जांच करके उनमें जो रोग फैल रहा है उसके सामने रोग प्रतिकारक शक्ति कितनी है उसका अंदाज लगाने की कोशिश, उसे Sero Surveillamce कहते हैं। ये एपिडेमियोलॉजिस्ट के लिए बहुत जरूरी है। एपिडेमियोलॉजिस्ट यानी कि संक्रमित रोगों के शिकारी, जो संक्रमित रोगों के पीछे लगे हुए रहते हैं, ये रोग कैसे आगे बढ़ेंगे, कैसे पीछे जाएंगे, उन्हें कैसे दबा दिया जा सकता है, कैसे कम किया जा सकता है, ये सभी स्ट्रेटेजी, ये जो हम व्यू रचना बनाते हैं रोगों के सामने, संक्रमण रोगों के सामने, इन्फेक्शियस डिजीज के सामने, जैसे कि कोविड, ये सब ये एपिडेमियोलॉजिस्ट बनाते हैं और उन एपिडेमियोलॉजिस्ट का सबसे बड़ा हथियार है Sero Surveillamce. तो हम Sero Surveillamce के बारे में बेसिक चीजें जानते हैं। ये जो Sero Surveillamce जब पिछले साल किया गया था, एक साल पहले, तब पता चला था कि 6.6% यानी कि 100 लोगों का अगर खून लिया गया तो उसमें से 6 लोग ही रोग प्रतिकारक शक्ति धारण कर चुके थे, 100 में से 6। चलो देखते हैं इस साल इसका रिजल्ट क्या आया है। ये Sero Surveillamce कैसे किया जाता है? तो एक ज्योग्राफिकल एरिया नक्की किया जाता है। ये काम ICMR करता है, Indian Council for Medical Research. So ये ICMR district नक्की करता है, जिले नक्की करता है और उसमें से सैंपल्स नक्की करता है कि भाई महाराष्ट्र के इस जिले में से 10 लोगों के, इस जिले में से 5 लोगों के सैंपल्स लेने हैं। उसके बाद में लोगों को मिला जाता है, वॉलंटियर्स यानी स्वयंसेवक को मिला जाता है, उनकी सम्मति ली जाती है, बाद में उनका खून लिया जाता है और जब ये पहले से नक्की किए गए आंकड़े तक पहुंचते हैं फिर उसका एनालिसिस किया जाता है कि किन लोगों में कितनी रोग प्रतिकारक शक्ति है और उसके परिणाम जाहिर किए जाते हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि इलेक्शन के बाद में जो जिस तरह से आ, सर्वे किया जाता है इलेक्शन के बाद में और पचास सौ हजार दो हजार पाँच हजार लोगों को मिलकर नक्की किया जाता है कि भाई इन लोगों का रुझान देखकर कहा जा सकता है कि ये पार्टी सत्ता में आएगी। तो ये यही चीज बिल्कुल ये sero Surveillamce की है। जितने आसार उन इलेक्शन के रुझान को गलत होने में हो सकता है, उतनी गलत ये sero Surveillamce हो सकती है, क्योंकि ये कम लोगों में किया जाता है। ये sero Surveillamce क्या बताता है? कितने लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति है। पिछले साल जब ये sero Surveillamce किया गया था तब सिर्फ रोग था, टीका नहीं था। तो पिछले साल जिन लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति छह प्रतिशत लोगों में थी वो सिर्फ रोग के कारण थी। इस बार लोगों को रोग से संक्रमण भी हुआ है, साथ में टीका भी लगा है, तो इस बार जो रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई देगी ये दोनों की मिलीजुली असर होगी, रोग से पीड़ित लोगों की भी और वैक्सीन से जिन लोगों ने रोग प्रतिकारक शक्ति पाई है उनकी भी। ICMR के जो चौथा sero survey था उसका एम क्या था? एम ये जानने का था कि क्या भारत में 80 प्रतिशत लोगों ने रोग प्रतिकारक शक्ति हासिल की है? अगर हाँ तो तीसरी लहर आने के चांसेस बहुत कम है। <clears throat> चलो देखते हैं ICMR इसमें कामयाब हुआ या नहीं। सर्वे कैसे किया गया था? ICMR ये सर्वे हर तीन महीने पर करता है, हर देश करता है, उसी तरह से भारत में भी ये सर्वे हर तीन महीने पर किया जाता है। मई जून 2020 को किया गया, अगस्त सितंबर 2020, फिर दिसंबर जनवरी 2020 और फिर अब किया गया जून जुलाई। आप कहेंगे दिसंबर जनवरी के बाद सीधे जून जुलाई क्यों? क्योंकि बीच में दूसरी लहर आई और जब पेंडेमिक एक्टिवली फैल रहा होता है तो ये sero survey हाथ नहीं लिया जाता। भारत में 742 जिले हैं, तो उसमें से 10 प्रतिशत यानी कि 70 जिलों के अंदर, 21 राज्यों के 70 जिलों के अंदर ये सर्वे किया गया था। ये वही जिले थे जिसके अंदर पिछले तीन सर्वे किए गए थे, ताकि उन लोगों की कंपैरिजन उनको एक दूसरे के साथ मैच करने में आसानी हो कि भाई तीसरे सर्वे में इस जिले में से इतने लोगों में रोग संक्रमित रोग प्रतिकारक शक्ति थी, अब उसी जिले में रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ी है या कम हुई है। और साधारणतः ये सर्वे हर बार करीबन तीस हजार लोगों पर किया जाता है, तो इस बार भी उसे अट्ठाईस हजार नौ सौ पचहत्तर लोगों पर किया गया।
चलो देखते हैं इस सर्वे के फाइंडिंग्स क्या क्या दिखे। सबसे पहला तो ये दिखा कि ये जो डेल्टा वेव, डेल्टा वायरस था, डेल्टा म्यूटेशन वाला वायरस, वो बहुत फास्ट संक्रमित हो रहा है, जल्दी से फैल रहा है। कैसे पता चला? 2020 का जो सबसे पहला हुआ था उसमें 100 में से 7 प्रतिशत लोगों में इन्फेक्शन फैल रहा था। इस बार सड़सठ प्रतिशत लोगों में चेप फैल रहा है। सो ये जो डेल्टा वायरस था उसके कारण संक्रमण की शक्ति उसकी बहुत पावरफुल थी। करीबन कह सकते हैं कि 60 प्रतिशत ज्यादा थी पहले वायरस से। दूसरी चीज जो इस सर्वे में पाई गई कि अगर अलग-अलग उम्र के ग्रुप बनाए जाए तो पता चला कि 45 से 60 साल के लोगों में सबसे ज्यादा रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई दी। करीबन 75 प्रतिशत लोग 45 से 60 वर्ष की उम्र में, आयु में रोग प्रतिकारक शक्ति डेवलप कर चुके हैं। और ये स्वाभाविक भी था क्योंकि दूसरी लहर में इसी उम्र के लोगों में ज्यादा संक्रमण देखा गया था और भारत में जब टीका आया तो सबसे पहले इन्हीं एज ग्रुप के लोगों में, इन्हीं आयु के लोगों में टीका सबसे पहले लगाया गया, यानी कि ज्यादातर लोगों को दो टीके लग चुके हैं। तो इन दोनों कारण से इस एज ग्रुप में रोग प्रतिकारक शक्ति सबसे ज्यादा देखी गई। एक और चीज जो दिखाई दी वो थी हेल्थ केयर वर्कर। पचासी प्रतिशत हेल्थ केयर वर्कर के अंदर रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई दी। याद रहे, हेल्थ केयर वर्कर ज्यादातर लोगों ने जनवरी फरवरी में टीका लगवाया था, जिसका मतलब है जुलाई तक उन लोगों में, ज्यादातर लोगों में, हेल्थ केयर वर्कर्स में रोग प्रतिकारक शक्ति टिकी रही है। ये बहुत अच्छे समाचार है क्योंकि इससे हम कह सकते हैं कि रसी लगाने वाले लोगों में पांच से छह महीने तक तो रोग प्रतिकारक शक्ति टिकती है। दूसरी चीज ये, ये भी बताता है कि भारत में बनी हुई सभी रसी असरकारक है क्योंकि हेल्थ केयर वर्कर में पचासी प्रतिशत लोगों में अभी भी रोग प्रतिकारक शक्ति टिकी हुई है। एक और चीज देखी गई, गांव हो या शहर, दोनों जगह पर रोग प्रतिकारक शक्ति समान तरीके से देखी गई। जो चीज और देखी गई वो ये थी कि छियासठ प्रतिशत लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई दे रही है छह साल की उम्र के ऊपर के लोगों में। पर हमें अगर रोग को यहां पर रोकना है तो अस्सी प्रतिशत लोगों में ये रोग प्रतिकारक शक्ति होनी चाहिए, जिसका मतलब ये है कि अभी हमने herd immunity नहीं पाई है। हाँ, अगर हम वैक्सीनेशन फास्ट करें तो ये प्रतिशत जो अभी छियासठ प्रतिशत है वो अस्सी प्रतिशत पहुंच सकता है और हम तीसरी वेव को दूर धकेल सकते हैं या फिर रोक सकते हैं।
एक और चीज जो देखी गई, दो तिहाई लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति है, इसका मतलब है एक तिहाई लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति नहीं है। एक तिहाई का मतलब होता है करीबन 40 से 42 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको संक्रमण होने के पूरे चांसेस तीसरी लहर में है। याद रहे, ये छोटी फिगर नहीं है, ये बहुत बड़ी फिगर है। अगर उसमें से सिर्फ आधे प्रतिशत लोग भी मरते हैं तो भी हम बोल सकते हैं कि दो करोड़ मौतें तीसरी लहर में हो सकती है। So this is very dangerous. So हमें कोविड को लाइटली नहीं लेना चाहिए। भारत में कम से कम 40 करोड़ लोग अभी भी ऐसे हैं जो तीसरी लहर की चपेट में आ सकते हैं और इसीलिए तीसरी लहर जल्दी या देर से आने वाली है। एक ही तरीका है, सिवा के हम वैक्सीनेशन को और फास्ट करें तो ही ये लहर को हम दूर ठेल सकते हैं। सीरो पॉजिटिविटी वैक्सीनेशन में कितने लोगों में दिखाई दी? जिन लोगों ने एक डोज लिया हुआ था रसी का, उसमें से दो तिहाई लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई दी और जिन लोगों ने दोनों डोज ले लिए थे उसमें से 90 प्रतिशत लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई दी। यानी कि अगर आप वैक्सीन लेते हैं तो ज्यादातर ये शक्यता है कि आप में रोग प्रतिकारक शक्ति डेवलप होगी। और याद रहे, ये सब बातें हैं सिर्फ भारतीय वैक्सीन की, जिसका सीधा मतलब है भारतीय वैक्सीन असरकारक है। दोनों डोज लेने पर 90 प्रतिशत लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई देती है। तो वैक्सीन लेना जरूरी है क्योंकि वो असरकारक है। भारतीय वैक्सीन बहुत असरकारक है, ये देखने का और पूरी दुनिया को दिखाने का ये बहुत बढ़िया तरीका था, जहां पर हमने दिखाई दिया और सब लोगों को दिखा दिया कि 90 प्रतिशत लोगों में दो डोज लेने पे, कोवैक्सीन या कोविशील्ड के दो डोज लेने पर रोग प्रतिकारक शक्ति डेवलप होती है और छह महीने तक टिकती है। क्या इसका मतलब है कि पेंडेमिक पूरा हो गया? नहीं जी। जब तक 80 प्रतिशत लोग वैक्सीनेट नहीं होते हैं या फिर रोग प्रतिकारक शक्ति डेवलप नहीं करते हैं, ये रोग आगे बढ़ सकता है। हम देख रहे हैं केरला में अभी भी करीबन दिन के 9000 केसेस देख रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में भी ये दिखाई दे रहा है। याद रहे दिल्ली में जब आ, आ, सेकंड वेव आया उससे पहले करीबन 60% लोगों में ये रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई दी थी और फिर भी दिल्ली दूसरी लहर के चपेट में बहुत भारी मात्रा में आया था। इसलिए 60% लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति दिखने से आराम की सांस लेने का कोई मतलब नहीं है। क्या हम ट्रैवल कर सकते हैं? जी नहीं। आशा ये है, पर अभी ट्रैवल करना बेहतर नहीं होगा। हाँ, अगर आपने वैक्सीन के दोनों डोज ले लिए हैं, हाँ, अगर आपने ट्रैवल करना बहुत जरूरी है तो ही ट्रैवल कीजिए। ट्रैवल करते वक्त दो चीज़ों का ख्याल रखिए, दो चीज़ों का। ट्रैवल में ऐसा कोई भी व्हीकल इस्तेमाल ना कीजिए जिसमें कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर इस्तेमाल नहीं हो रही है, यानी कि क्राउडेड व्हीकल में ट्रैवल मत कीजिए। और दूसरी चीज़, ट्रैवल करके ऐसी कोई जगह पर मत जाइए जहां पर मास्क नहीं है या फिर छह फुट की दूरी नहीं है। किशोरदा ने एक बार कहा था, चल के तुझे मैं लेके चलूं एक ऐसे गगन के तले जहां गम भी न हो आंसू भी न हो। इसी तरह से दुनिया में इस वक्त ऐसी कोई जगह नहीं जहां मास्क भी न हो, छह फुट की दूरी भी न हो। अगर ये चीज नहीं है, ऐसी कोई जगह पर ट्रैवल मत कीजिए। So travel only if fully vaccinated and absolutely necessary. Ahmedabad में भी जो Ahmedabad Municipal Corporation ने sero survey का पांचवा राउंड किया, जिसके परिणाम अभी अभी आए और ज्यादातर जो सर्वे किया गया 75% लोगों में ये रोग प्रतिकारक शक्ति दिखाई दी। पर यह सर्वे सिर्फ 5000 लोगों में किया गया था, which is a very small figure. 60 lakh की अहमदाबाद की बस्ती में 5000 लोग बहुत कम है, इसलिए ये कंप्लीटली रिलायबल नहीं है। जो पहले के sero survey में 27% लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति थी, इस बार वो 81% पे दिखाई दिए, जिसका मतलब ये है कि अगर हम अगर ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीनेट करें तो कम से कम अहमदाबाद तीसरी लहर को थोड़ा दूर डेफिनेटली धकेल सकता है। तो आखिर में इस पूरे वीडियो में हम क्या कहना चाहते हैं? नंबर 1, herd immunity. पूरी देश के अंदर रोग प्रतिकारक शक्ति संक्रमण के सामने फैलने के आसार है, पर अभी फैली नहीं है। It is still away but not far away. भारतीय वैक्सीन असरकारक है, बहुत असरकारक है। 90% लोगों में रोग प्रतिकारक शक्ति होती है और ये रोग प्रतिकारक शक्ति कम से कम 6 महीने तक चालू रहती है। अहमदाबाद के बारे में कह सकते हैं कि अगर हम वैक्सीनेशन को और भी फास्ट बनाए तो हो सकता है अहमदाबाद तीसरी लहर को थोड़ी दूर धकेल सके दिसंबर तक।
पता नहीं है कि ये जो herd immunity अहमदाबाद में डेवलप हुई है वो कितनी टिकेगी, पर कह सकते हैं कि चार से छह महीने तक तो डेफिनेटली टिकेगी। इसलिए अगले तीन महीने बहुत क्रूशियल है अहमदाबाद के लिए और भारत के लिए। कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, मास्क, छह फुट की दूरी और वैक्सीनेशन। अगर आपने वैक्सीन ले ली है, नहीं ली है तो आज ही ले लीजिए। जैसे ही बारी आए वैक्सीन ले लीजिए, उससे भागिए मत। और अगर आपने वैक्सीन ले ली है तो और लोगों को प्रोत्साहित कीजिए कि वो वैक्सीन ले। तो आज यहीं पर रुकेंगे। ये कंक्लूजन बिल्कुल ख्याल रखना, herd immunity आ रही है पर आ नहीं गई है। Travel only if highly necessary, crowded area के अंदर ट्रैवल मत कीजिए और वैक्सीन नहीं ली है तो ले लीजिए, अगर वैक्सीन ले ली है तो और लोगों को भी प्रोत्साहित कीजिए। अगले शुक्रवार को एक तरफ से हम बोल रहे हैं कि अहमदाबाद के अंदर शायद थर्ड वेव डिले हो जाएगी, पर भारत के अंदर केसेस बढ़ रहे हैं। क्या ये तीसरे वेव लहर की शुरुआत है? देखेंगे अगले शुक्रवार को। जीवन शैली के परिवर्तन के बारे में आपके बहुत सारे प्रश्न आए, खासतौर से खाने के तेल के बारे में, इसलिए एक पूरा एपिसोड खाने के तेल के बारे में आपके प्रश्नों के जवाब इस मंगलवार को। तो आज बस सिर्फ यहाँ रुकेंगे। एक बार फिर से आप सब लोगों का धन्यवाद। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी lifestyle disease prevention YouTube channel को बेल बटन प्रेस करके सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके उतना ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए। ये बहुत ही ज़रूरी है। ये आपकी तरफ से भी ये बहुत बड़ी समाज सेवा होगी। धन्यवाद, आभार। Stay safe, stay healthy.